नमस्कार दोस्तों तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो C U T P G है पीजी उसमें जो spot round counseling होती है, spot round, और दूसरी होती है जो open round counseling, वो क्या होती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट आ रहा है कि हमने इस यूनिवर्सिटी में अभी जो रजिस्ट्रेशन नहीं किया है और जो यूनिवर्सिटी की है वो मेरिट लिस्ट आना शुरू हो गई है, तो क्या हमें मौका मिलेगा यूनिवर्सिटी की जो counseling है उसमें पार्टिसिपेट करने का या नहीं मिलेगा। अब देखिए हमारे पास दो counseling होती है। यदि मान लीजिए जो यूनिवर्सिटी ने कह जो अपना शेड्यूल डिसाइड किया था उसमें यदि यूनिवर्सिटी ने कहा था कि हम तीन राउंड तक की counseling करवाएंगे, तो मान लीजिए यूनिवर्सिटी में तीन राउंड की counseling है वो कंप्लीट हो चुकी है और किसी यूनिवर्सिटी में सीट है वो वैकेंट रखी। मान लीजिए हम बात करते हैं सी यू एच की, यानी कि central university of Haryana. Haryana में मान लीजिए किसी कोर्स में पचास सीट है और फर्स्ट राउंड में मान लीजिए दस सीट फिल हो गई, सेकंड राउंड में भी बीस सीट फिल हो गई मान लीजिए, यानी कि टोटल सीट तीस हो गई और दस सीट थर्ड राउंड में हो गई, यानी कि पचास में से चालीस सीट है वो कंप्लीट हो चुकी है थर्ड राउंड तक। अब कितनी सीट वैकेंट हो गई, दस सीट वैकेंट है। अब दस सीट वैकेंट है तो यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि वो या तो करवाए open round counseling या करवाए spot round counseling. अभी open round और spot round क्या होती है, अब देखिए open round counseling में तो जितने सारे कैंडिडेट हैं जिसने पहले अप्लाई किया था या नहीं किया था वो सारे सारे कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि भाग ले सकते हैं, सारे स्टूडेंट भाग ले सकते हैं। लेकिन जो spot round counseling होती है उसमें केवल वही कैंडिडेट भाग ले सकते हैं जो पहले सी यू एच यानी कि जिस यूनिवर्सिटी की spot round जो counseling चल रही है उसमें केवल वही कैंडिडेट भाग ले सकते हैं जिनका एडमिशन फर्स्ट, सेकंड या थर्ड किसी भी जो counseling है उसमें राउंड की counseling में नहीं हुआ। अब वो spot round में भाग लेना चाहते हैं तो केवल वही भाग ले सकते हैं जिन्होंने पहले यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया। मान लीजिए सी यू की जो सी यू एच है उसकी spot round counseling है तो उसमें वही भाग लेंगे जो पहले सी यू एच का जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हुआ था और उन्होंने वहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था और उनका एडमिशन नहीं हुआ, तो केवल वही भाग ले सकते हैं। और सी यू एच की ओपन मान लीजिए चल रही है open counseling, तो जितने भी स्टूडेंट हैं चाहे पहले उन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है या नहीं किया वो सारे के सारे भाग ले सकते हैं। लेकिन spot round में केवल रजिस्टर कैंडिडेट ही भाग ले सकते हैं, केवल रजिस्टर कैंडिडेट, रजिस्टर स्टूडेंट ही भाग ले सकते हैं।
ये है spot round और open round की काउंसलिंग, उसमें डिफरेंस क्या होता है। इसमें जो open round है उसमें सारे स्टूडेंट जाए पहले रजिस्टर रजिस्ट्रेशन किया या नहीं किया, और spot round में केवल वही भाग ले सकते हैं जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन किया हुआ है उस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में। तो आप होप करते हैं आपको ये open round और जो spot round है उसमें डिफरेंस समझ में आया होगा। अब देखिए जो सी यू एच की पहले 2022 में काउंसलिंग हुई थी उसमें हुआ था open round, यानी कि सभी स्टूडेंट को यहाँ पर मौका दिया गया था सी यू एच में तो। लेकिन जो सी यू राज है, सी यू राज में open round counselling ना होके spot round counselling हुई थी, यानी कि वहाँ पर केवल वही कैंडिडेट जा सकते थे काउंसलिंग में जिन्होंने पहले वहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया है। तो होप करते हैं आपको ये समझ में होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलना। So thank you for watching this video.